गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और नई जानकारी और लेटेस्ट अपडेट के साथ सभी व्यूअर्स का मैं हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी तक जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है और जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब तो करें ही, साथ में बेल आइकॉन पर प्रेस ज़रूर कर दें। अधिक से अधिक वीडियो को अपने ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड सर्कल किया करें और पसंद आता है तो लाइक के बटन पर क्लिक ज़रूर करें। दोस्तों, एक बहुत ही बढ़िया खबर निकल करके आ रही है कि चयनित शिक्षकों की ज्वाइनिंग से संबंधित है। अभी हाल ही में मुख्यमंत्री जी जो बाढ़ पीड़ित हुए हैं ग्वालियर के आसपास के क्षेत्रों में दौरे पर गए थे और वहाँ पर जो नवचयनित शिक्षक संघ है उनके एक अभ्यर्थी हैं जो कि सिलेक्टेड हैं, उनके द्वारा भर्ती से संबंधित सवाल किए गए उनसे और काफ़ी अच्छा और पॉजिटिव बयान उन्होंने दिया है। तो वो मैं आप लोगों को फेसबुक पेज पर जो उन्होंने लिखा है वैसा का वैसा ही आप लोगों को बताऊंगा। और एक निश्चित रूप से जो दोस्तों पॉजिटिव वेब्स है वो आई है। तो जैसा कि आप ये पिक्स में भी देख पा रहे हैं कि ये मुख्यमंत्री जी से बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि ये गाड़ी में बैठे हुए हैं, लेकिन इनका कहना है कि ये पहले नीचे उतर कर ही बात कर रहे थे। हालांकि मैं आप लोगों को पूरी जानकारी बता देता हूं। तो ये पिक्स तो आप देख ही रहे हैं कि ये जो ग्वालियर का क्षेत्र है उसके आसपास बाढ़ पीड़ित का दौरा करने के लिए गए थे मुख्यमंत्री जी और उनसे इसके संबंध में भी प्रश्न पूछा गया। अब दोस्तों, जो फेसबुक पेज पर उन्होंने लिखा है, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, मैं आप लोगों को बिल्कुल वैसा का वैसा ही बता देता हूँ, जिससे काफ़ी कुछ समझ में आएगा कि मामा जी का रुख क्या है। तो आज शाम नवचयनित शिक्षक संगठन के राकेश शाक्य सर के गांव में मुख्यमंत्री जी बाढ़ का दौरा करने आए थे, क्योंकि ज्ञात हो कि ग्वालियर भितरवार के आसपास के सभी गांवों की फसल चौपट हो गई है और पूरा गांव बाढ़ से प्रभावित है। हरसी डैम के अलावा और भी सभी जगह उन्होंने दौरा किया। राकेश सर के गांव में जब वह आए तो उन्होंने राकेश सर से बात की। राकेश सर ने पहले तो बाढ़ के प्रकोप की समस्या बताई और बताया कि बाढ़ से पूरे गांव की फसल चौपट हो गई है, सभी लोग बर्बाद हो गए हैं। तो मामा ने कहा, हाँ मैं सबकी भरपाई करूंगा। इसके बाद राकेश सर ने अपनी बात शिक्षक भर्ती की बात भी रख दी कि मामा जी शिक्षक भर्ती की ज्वाइनिंग कब हो रही है। तो शिवराज मामा जी ने कहा कि चयनित वाली ना। राकेश सर ने कहा हाँ चयनित वाली। तो मामा जी ने कहा कर रहा हूँ, बहुत जल्दी होगी। राकेश सर ने कहा 15अगस्त तक कुछ खबर आने वाली है क्या? तो मामा जी ने कहा हाँ आने वाली है, परेशान ना हो। तो दोस्तों, एक पॉजिटिविटी आपको देखने को मिल रही है और ये बात मामा जी ने गाड़ी से उतरकर खड़े होकर के कही थी, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, और फोटो जो हैं वो बाद में लिए गए हैं जब वह गाड़ी में बैठ गए। तो दोस्तों, इस प्रकार की ये बात की गई तो काफ़ी कुछ पॉजिटिविटी देखने को मिली है मामा जी से और निश्चित रूप से कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर होगा। तो मामा पॉजिटिव लग रहे थे।
हर सबल प्रबल प्रयास, धन्यवाद राकेश सर। सभी शिक्षकों की तरफ से आपने अकेले ही बात की, ज्वाइनिंग की बात रखी और ये साबित किया कि बाढ़ से कम समस्या नहीं है हमारी, ज्वाइनिंग ही जीवन है। नवचयनित शिक्षक संगठन मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है मामा जी से शिक्षक भर्ती के संबंध में बात की गई। और दोस्तों गौरतलब है कि इसके पहले अभी हाल ही में डीपीआई पर भी प्रदर्शन किया था और वहां पर एक अनोखे प्रदर्शन के रूप में इस प्रदर्शन को दर्ज किया गया, जिसमें कि मुर्गा बन के जो कैंडिडेट हैं, अभ्यर्थी हैं चयनित वर्ग एक और दो के, उन्होंने नारेबाजी की थी और आईए लगाने के संबंध में प्रश्न पूछा था, लेकिन कोई भी ठोस जवाब डीपीआई से नहीं मिला। केवल यही कहा गया कि इसके लिए हमने अनुमति लेने और इस पर सुझाव के लिए जो एजी हैं, एडवोकेट जनरल हैं, उनके पास में लेटर भेजा है। अब वहाँ से क्या सुझाव आता है, तो जो भी सुझाव आएगा उसके अनुसार ही हम काम करेंगे। तो इस प्रकार की बात उन्होंने उनको बताई और वहाँ से रवाना किया। उसके बाद वह पीसी शर्मा से भी मिला और पीसी शर्मा के सामने भी अपनी बात रखी। ये सब मैं आप लोगों को दोस्तों पहले की वीडियो में बता चुका हूँ, यहाँ पर केवल मैं आप लोगों को एक जानकारी दे रहा हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से मामा जी का जो बयान है वो काफ़ी पॉजिटिव लग रहा है और निश्चित रूप से बहुत जल्द ही ज्वाइनिंग हो जाएगी ऐसा प्रतीत होता है। तो दोस्तों सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय।